अपना काम खत्म करके वापस अपने गाउन लोटते वक्ते मेरा बुरा वक्त शुरू हो गया था मैं अपने काम में बिज़ी तो था लिकिन कोई और मेरा काम तमाम करने में बिज़ी था इसका अंदाजा मुझे नहीं था इसलिए मुझे भारी कीमत चुकानी पड़ी देखिये इस तरह जिंदगी और मौत के बीच जूज रहां कल परसो तक हसे खुशी से बीचने वाली मेरी जिंदगी अचानक से तहस नहस होने लगी उसकी वज़ए एक ही है मेरा एगो इस दुनिया में इगो जो भी जहां चाहे आराम से फ्री में मिलता है इसलिए ये जिसके पास भी होता है टंस में होता है ये देखो इन दोनों के पास तो कुछ जादा ही इगो है गोपी नाइडू, इंद्रवर्धन नाइडू, दोनों इगो की लोगोज हैं इनके इगो की शुरुवात पहली बार यहीं से हुई इस तरह अपने अपने इगो में वो दोनों वहां से चले गए लेकिन उनके ट्रेक्टर्स कई सालों तक वहीं खड़े रह गए शुरुवात में गोपी नाइडू के दो ही संताने थी इंद्रवर्धन नाइडू के चार संतान हैं इस इगो की वज़े से उसने अपनी पत्नी का री ओपरेशन करवा कर और दो संतानों को जनम दिया वास्तो में इंद्रवर्धन नाइडू की 800 एकड़ की जमीन थी लेकिन गोपी नाइडू की 1000 एकड़ की जमीन है इस इगो की वज़े से दुगना दाम देकर 200 एकड़ की जमीन उसने खरीदी और इस तरह से उसने अपने इगो को आसमान की बुलंदी पर पहुचा दिया गोपी नाइडू की जमीन बंजर थी इस वज़े से वो काफी दुखी हुआ करता था लेकिन अपने बंजर जमीन से ज्यादा इंदरवरधन नाइडू की खुशी देखकर गोपी का दिल जलता था किसी तरह उसने सोच कर एक रास्ता निकाला और अपने खेतों की सिचाई के लिए एक योजना ले आया गोपी नाइडू की सरकारी योजना के सफल होने से वो सुखी हो जाएगा इस टेंशन में बीपी की वज़े से इंदरवरधन नाइडू अपनी जान कमा बेट पढ़ाई लिखाई करने वाला अच्छा बनता है और सबक सीखने वाला महान बनता है लेकिन इनके वारिस भी इगो नाम की विद्या में पीचडी कर चुके थे वैसे तो सिनेवा हॉल्स में हर रोज चार शोजी होते हैं लेकिन इनके इगोज तो 24 गंटे चलते रहते हैं इसलिए ये लोग अपने घरों से ज्यादा पंचायत में ही दिखाई देते हैं इनके आपसी जगड़े को सुलजाने के अलावा पंचायत के मुख्या को कोई और दूसरा काम न था आखिरकार दोनों के घरों के बीज कंटीले तारों की बाड़ लगा दी गई इगोज की इस परंपरा को अब आगे बढ़ा रहे हैं दोनों परिवारों के वारिस इंदू और गोपी इनका नाम वाटसैप कटपा है वो कटपा राज परिवार के सेवक थे तो ये कटपा वाटसैप के सेवक हैं ये वाटसैप के बिना पानी नहीं पीते और ऑनलाइन के बिना खाना नहीं खाते ये वाटसैप के इतने बड़े खुलाम है कि गाड़ी में वायर्स का सेट लगा कर पीछे से बैटरी से जोड़ कर सेल फोन्स को हैंडल में लपेट कर इंटरनेट कनेक्शन से सेट करके सारे गाउंवालों को वाटसेप ग्रूप में डाल कर पलपल की खबरों से अपडेट करते अरे वेंकटेश, इंदू बिटिया ने नई गाड़ी लिया या कोई देख रहा हूं जी कौन है ये लोग मेरा पीछा क्यों कर रहे हैं गाड़ी जारा संभल कर चलाई ये एक्सेलेटर संभाल के वरने गिर जाओगी ऐसे चला रही हो देख कर चलाओ ना मेरी स्कूटी है तो मेरी मज़ी चलेगी मैं जाहे खड़े में जाकर गिराओ या फिर किसी गाड़ी को ठोकू तुम लोग कौन हो पूछने वाले यहीं सुनकर दूर गाउं से आये। आपको को गलत पंई होई है तो नहीं ना इसे मैंने अपलोड नहीं किया है देखिए कुछ तो जरूर गलत वाया है जाहो तो एक सो रुपे बढ़ा कर देंगे हम सब मिलकर एक भाव तैकर लेते हैं वो तुमें चलेगा ना तुम लोगों को तुमें अभी बताती हूं ले लो नीले रंकी स्कूटी ले लो बहुत सस् इससे बढ़कर क्या होता है वो इंडू है उस इंडू से शादी करना चाहिए उसके इगो को अपने पैरो तले जिस दिन को चल दूंगा ना उसी दिन हो जाएगा मेरा टागेट पूरा तरी इगो आ गई अरे ओ पुष्पा बोलो गोपी इना बताए कहां जा रही हो सॉरी पूरी वो मेरे फेस्बुक फ्रेंड अनुष्का के भाई की सगाई है और उसके लिए दूसरी गाउ जा रही है जाओ-जाओ-जाओ-जाओ-जाओ-फुष्ट करना ही पर है वह गोपी मेरी दादी के नाम से मुझे बार बार आवाज देकर मेरा इगो होट कर तो यह चैप आजार में बिखने वाला खिलोना नहीं हूं ना ही कोई डीजल या पेट्रोल हूं गाओं के ग्यारा गोपियों में से पांच आखिर दुबई क्यों चले गए जानती हो क्योंकि इस गोपी ने उन्हें दुबई भीजा है इसे क्यों इन पर इतना प्यार उमड रहा है वो प्यार नहीं इगो है कोपी नाम का बंदा या फिर उसका कार्ड मुझे इस गाउमें मैं ही चाहिए इसी इगो की वज़े से नकली पासपोर्ट बनवाकर दुबई भिजवा दिया मैंने उन्हें फिर सबको मैंने साफ साफ कह दिया अगर इंडिया आने की बात करोगे तो नकली पासपोर्ट का भांडा फोड़के जेल में चक्की पिसवाऊंगा समझ गए और यह, Gopi. महरबानी करके उस नाम से मत बुलाओ मुझे उस नाम की वज़े से मेरा हाथ कटि क्या. मेरा नाम स्नुदर हूं- पैसुर। सुन्दर, तुम सब क्यो रो रही हो. थोड़ा एमोश्ण हो गए आइडिया इन दूने तीन लाग रुपे में कुट्ट्य का बच्चा है यार वही देख रहा हूं लड़की थोड़ी हटके यार चीची अरे उसने पिल्ला खरीदा ना हम पिल्ली खरीदेंगे अरे सुनो यहां पर गोपी कोन है यह तुमांदे हो क्या दिखता रही हमारे गोपी बाबू सामने हीरो की तरह बैट है सर आपके लिए पारसल है मेरे किसी फैन ने भेजाओगा सर दस्तकत कर दीजिए यह दस् दूँगा टिप के नाम पे 30 जिब में डालना चाहता है यह टोपी किसी और को पहना ना मुझे नहीं 30 रुपे से मैं बंगला बना लूँगा इसमें क्या है जानते हो क्या है यह आइफोन वाह गोपी बाबू ने आइफोन खरीदा क्यों रहे गोपी तूने आइफोन बु आगे आगे देख होता है क्या ए छोटू तू इधर ही रोक मैं अभी आता हूं एटीम सेंटर जाके कैश लेके आता हूं पकड़ाई जिंगोर फोन के सतर अजार बैग में और टिप के एक हजार जेब में ला फोन मुझे दे यह लोग नया फोन मैं हूं दीवाना यह है काल राम्या गाउं में पान की दुकान चलाता है इसे बाप बनने का बड़ा शोक है लेकिन इस जनम में उसके लिए बाप बनना बहुत मुश्किल है इसलिए एक मुर्गी को पाल कर उसे बेटी से भी ज्यादा प्यार करता है वो उसकी जान है देखते हैं यह महाशे कहां जा आँ महालक्षमी का है आखों से दिखाई नहीं दे रहा है क्या रानी की तरह मेरी गोद में बैटी है ना यह तुम्हारी महालक्षमी है आरे मेरी इकलौती बेटी और मेरे पूरे जायदात की वारे मतलब जो शादी करेगा मालिक बन जाएगा यह उसी पहाने से मेरी बेट कार भाईयों और एलेक्ट्रोनिक मीडे के मित्रों सब बैट जाएए यूथ अमलापूर में वाट्सप हो या फेस्बुक हो रात के नौ बजे ही बंद कर देना चाहिए किसी भी सेल से अगर लाइट है तो मैं समझो उसके पीछे हाथ धोके पढ़ रिया हूँगा गाओ के सारे ब्योडे रात के दस बजे ब्रेंडी शॉप के पास नहीं दिखेंगे मुख्य रूप से आज मैं ये मैटर बोलने जा रहा हूँ वो लेडिस के लिए है बहनो आप लोग टीवी सीरियल्स की गुलाम मत बनिये अपने पतियों को गुलाम बनाईए अगर किसी ने छेड मैं आपके लिए तैना अधूँ ये पुली स्टेशन आपके लिए 24x7 खुला रहेगा ये याद रखियेगा इसके बाद अगर कुछ हुआ तो जुर्म करने वाले पर मैं अपनी छाप छोड़ दूँगा ये पंडू ये सर तंबाकु का स्टॉक मंगवा है क्या भूल गया सेर देखो मैं जब तक अमलापूर में ड्यूटी पर हूं तब तक हाथ में लाटी ना रहे चलेगा लेकिन तंबाकु रहना चाहिए नहीं तो तुम लोगों की खैर नहीं समझ गये अभी लेकर आता है ये काम खतम करो कुसी का मिश्कॉला है मैं गिर चुकी हूं का परसे चत परसे या सेडी से आपके प्यार में अगर तुम हो कौन अभी अभी टीवी पर हॉलिवुड के सूपरस्टार जैसी आपकी छवी देखी मैंने और फिर आपके भारी-भारी पंच डायलोग सुनकर तो मैं लंच करना भी भूल गई अच्छ चुपड़ी बाते और दिल बहलाने वाले डायलोग मुझे मत सुनाओ तुम्हें कोई प्राब्लम हो तो मुझे फोन करो फेले फोन रखो देखा बंडु यह पर क्या आगया प्रपोसुस आने शुरू हो गए सोचाता है एसपी साब है यह तो चिकन क्रिस्पी निकली सर अवे घजय मेरी पत्नी है हां मुझे अच्छी तरह से पता है तुम्हारा नाटक अब हाथ नीचे करो इसे मारने का चांस तो मिलेगा नहीं सलूट करने का चांस भी नहीं देगा बारते रहो शायद मौका दे द तुम्हारे मूँ बंद रखेगा इसे चिवारी नाम मेरा नाम सरूजा है को चला ना बंद करो तीन दिन हो चुके हैं पता ने कहां चले गये हैं वो जिनसे भी उनके बारे में पूछती हूं सब मुझ से दूर भागते हैं तो और क्या करेंगे तुम्हारी आवाज सुनके तो अच्छे अच्छे डर जाएंगे अभी एक बात सुनो मेरे मुताबिक तुम्हारा पती अगर कई भाग भी गया होगा तो तुम नीचे वाले सुर में चिला कर उसे आराम से वापस बुला लेकिन सर इतने यकीन से आप ये बात कैसे कह से तो ये आप वितिया आपको क्य तुम मुह बन कर सरोजा तुम मेरे साथ चलो मेरे यहां रहते हुए भी इस औरत के साथ जाना चाहते हो तो फिर तुम दोनों चड़ जाओ अरे चीपे चड़ो अरे भगवान अब तुम शान दो जाओ अगर मेरे पती पर विशुर नहीं तो मेरा क्या होगा अरे पांडू वाइफाई क्यों नहीं करेक्ट हो रहा है और पांडू किसी बजीला बुझी की नाम से करेक्ट हो रहा है कौन है पता लगाना पड़ेगा देखते है सर्फ ए सुनो यहां बजीला बुझी का घर का है रहे साब आज आपका मूर बनाने का प्लान है क्या ने इतना ची यह जूटी पर आया किसी आसे वाजे काम के लिए नहीं सुनो तुम्हारे पती अंदर है अरे जाओ दर्वादा खटकटाओ मैं यहां बे खड़ा हूना सारोजा तुम अरे मेरे रहते तुमने दूसरा घर में बता लिया मुझ में क्या कमी थी ऐसा करके मेरी संदेगी क्यो यह बात इंपोर्टेंटि के घर बसाने इंपोर्टेंटि थी पूरी दुनिया में तुझे बस मेरा यह पती मिला था था इसे प्यार से पेश आती तो मजा लेकि यह तुम्हें चोड़कर एक पराई औरत के पास रहने आते मुझे माफ कर दीजे सुनो मैं दुबारा से कभ और वरत रखोंगी और बचा एक दिन भी जितना काम होगा उतनी ही बात करूंगी अब चलिये ना चलिये ना मुझसे कितनी बड़ी कलती हो गई इस बजिला बुझी को ठुकरा रहा है चलाट मेरी पत्नी बदल चुकी है अब तुझसे मेरा कोई मतलब नहीं है चल सब्सक्राइब को एक मेसेज देना है अपने पतियों को ध्यान से रखिये गा उन्हें छोटे बच्चों की तरह सभा दीजिएगा उन्हें थोड़ी आजादी भी बीचेगा तभी जाके आपका संसार खुशी खुशी बीतेगा याद रखिये मैसस पब्लिक के लिए था या बेवी के लिए कल रात को बना चिकन बहुत ही टेस्टी था यार मजा आ गया मजा तो आ गया लेकिन मुर्गी उसकी तुमको एक बात बता हूं क्या मेरी मालक्ष मी भूत बर्गर तुम सबको चीर कर खाएगी एक पिता होने कि नाता है यह श्राप है मेरी तो रुक बताता हूं पत्थर गही है पत्थर है इसकी तो रुक भागता रहा है तुम्हें इस तरह ठाट से चलते हुए देखकर मेरा मन आपकी और खिचा चला जा रहा है मैं पूजा में कोशिश कर लो मैं फ्रेश नहीं हो सकता इसलिए तुम किसी और फूल को पगड़ आप इस्तिमाल के हुए फूल हो या सड़े हुए फल क्यों ना हो मैं तो आपसे ही प्यार करूंगी सड़ावा फल फिर से फ्रेश लटकने वाले बस एक मंगल सुत्र बन कर रहे हैं यह कड़ आप तो सब कुछ सह रहे हैं पर मैं आपको ऐसे नहीं देख सकती हां कहोगे तो मेरा प्यार आपका और ना कहोगे तो मेरा तूट जाएगा इसा नहीं मेरी बातों ने मुझे प्यार करेंगे या नहीं तुमारी बस प्यार करोंगी और तो सामने आओ अपने प्यार का इज़ार करो सामने प्यार करने में बस यहीं मेरा लुक है यह सारे लोग कहां जा रहे हैं यार कोई कुछ बताई नहीं रहा है कहां जा रहे हैं तुम लोगों को नहीं बुलाया हम चोटे-मोटे नहीं जाते हैं तुम्हारे जाने से कुट्टों को बुरा लगे अगर लेट हो गया तो सारा खाना खतम हो जाएगा तुम बेकार लोगों का क्या है तुम लोग तो कोई भी फालतू बीर पीकर काम चला लोगे लड़की ने मिस कॉल दिया है सुना क्या वा रोक यू रही हो अ गाव में बेकार घूमता है वह बुला काल करके पूछता है मिलने आओं की और क्या उसने मेंसिजिस करके मुझे परेशान करता है और वॉट्सपर अप्धी फोटो भेशता रहता है और फेस्बुक पर फेक पिक्स अपलोड करूंगा ऐसे कहता है वह तो गया तुम बसे कं करूंगी तो मुझे मारने की धंकी दिया बड़ा गुंडा है वो गुंडा नहीं सित्ती है महालक्षमी के साथ भी उसने ऐसे ही किया था उसका रेप करके पार कर दिया और अगर उसके डैडी ने कंपलेंड की ना तो उन्हें भी मार देगा ठीक है तुम फोन रखो मैं उस इस वाले आइसी पूश्टाच करते तो यह बात है साथ तेरी इन मालश्विनाम की बेटी थी क्या है भगवान थी साब जी मेरी बड़ी बेटी महालक्षमी वह गोपी और उसके गैंग ने मिलकर बड़ी बेरहमी से बलातकार कर गे मेरी बेटी को मार डाला साब जी ठीक है साब जी अगर मैं उनसे पंकर लूगा तो मेरी चोटी बेटी लगे तेरे फेस का एक्स्परेशन बदल क्योंगी है जुलम इसके साथ हुए तेरे साथ नहीं उसकी बेटी महालक्षमी का रेप किया है साथ उसका दुख तू रोके मत निकल तू कूल हो जा कालिया रामिया पैसे तो देते जाओ जुटे नहीं है आपने पता है तो पूछता क्यों अब है मैं जूते पॉलिश नहीं करता उधर जाओ पॉलिश कराने नहीं शाने मैं आयो तो जब फिनिश करने के लिए जल शाने अब खेल के बता देगा सुनिया इंस्पेक्टर अपने ये तेवर गुंडों को दिखाईएगा हम जैसे जंचलमेन के सामने कभी नहीं त्रीपिंट लग यहां बैटा इसलिए तू जिन्दा है समझा जेल में जाएगा तो जिन्दा नहीं बचेगा अल्द बेस् जास त्वार नहीं है पगारा है यादमी डिस्कवरी चैनल पर जो शेर दिखा था ना उसे आज गाओं के गलियों में घूमता हुआ देख रही हूँ तुम हर बार मेरी इस तरह तारीफ करोगी तो मैं एमोशन होके किसी का इंकाउंटर कर दूगा एका राजा रानी लगता है बगरा बी आप उनको ऐसे देखते रहे तो गेम कतब होने के बाद पहुचेंगे जुपरे ये खेल देखकर मुझे अपने पुराने दिन याद आगे चार्ट तुझे लॉक अंदर डालूगा तू निकल नहीं सकेगा मैंने क्या गुना किया ज कभी धोका नहीं हुआ है ये पहली बार है जो मैंने धोका खाया है सुबह सुबह भाबी जी ने खाना नहीं दिया क्या अबे गदे जवर्दस्टी के 25 बार उस गोपी नाम के गुंडे की पूरी हिस्ट्री निकालूगा और उसकी जिंदगी तास के पत्तों की तरह बिखे अले खुद तो बीवी के जाल से बार निकलो ये कोन है लाइत में बीर बार से पहकड़ाता सा तो मुझे क्यों नहीं बताया आप तो बजीला बुजी के साल अले मुझे नहीं मुझे क्या कौन सा गाव है तुमारा मुंबई ए सुन इस ड्राइफ रूड को तैयार करेके र जिससे वो शाना घोपी तो क्या उसके फरिष्टे भी बाहर नहीं निकल पाएंगे हाँ अवल्दार पांडू चुप चॉप इस बॉक्स को उसके बाइक के बॉक्स में डाल दे ओके सार अलो टीवी नाई हाँ साब बोलिये एं टीवी बोलिये सार टीवी पाइब ये पूस्ट पर आकर मिलो उसका इगो देखा सर अपने बालों में कैसे हाथ गुमा रहा है गुमाने दो उसे पांच मिट के बाद उसे सर छिपानी की जगे तक नहीं मिलेगी जान ले मिनिस्टर हो कलेक्टर हो MP हो या MLA हो या MLC हो मैं किसी को नहीं छोड़ता जाए मेरी पत् तू अंदा हो गया है क्या है तू जानता नहीं कौन है यह मेरी इकलोथी पत्ती है सर आपी ने तो कहा था कि कोई भी आए उसे छोड़ना मत चाहे मेरी बीवी ही क्यू ना हो अरे वो तो इमोशन में आकर बोल दिया तूने उसे सच मान लिया अरे मीडिया वालो आकर सुनल हमारे ओफिसर की बात कानून के रखवाले पत्नी के लिए न्याय करते है और पब्लिक के लिए अरे शाने गोपी ने तो मुझे ही फसा दिया और मेरी सच्चाई को प्रूफ करने के लिए मुझे कुछ करना पड़ेगा तूनिये डियर प्रेस मैं कोई बेदभाव नहीं कर प्रेस करें से खख़ले और इन के लिए मैं तुम्हारे समने जोग जाओं इस्वात मेरी बात मांजा घर जा Deck के जो करना है कर लेना मेरी मा मांजना मांजना प्लीज प्लीज मैंडम की चेकिंग शुरू करो ड्यूटी एंगी चेक करो ध्यान से चेक करो देख लो आप लोग सब चेक हो रहा है इसमें क्या है इसमें इसमें ड्रंस है तुसी आई साब के पत्नी की गाली चेक कर रहा है तुझ में जरा भी अकल नहीं है तुपरे पांदू अपनी और एक खालिजे, खाते रहिए, प्रेस वालो, देखो मेरे हाथ में क्या है, कोई इसे खाना चाहेगा, हाँ, बहु बन रखने का था, उन्हें जिंदगी भर का महन रखिया, क्या, उसी की गाड़ी में रखने जा रहा था, तभी बीच में मावी जी मिल गए और मुझे मार कर ये बक आपकी पत्नी कुन्हेगार है, सर आपकी पत्नी फॉस्टाइम ये समगलिंग रही है Medic कर रही है इस से पहले भी उसने ये सब किया हुआ है, सर आपके जवाब का हमारे दरसक, इंतिजार कर रहे है, सर जोप रोग पर निक्व स windows नंत चीजब का आइफ, जोबर, योज कि दर लग रहे हैं पांडू चैनल बदली कर सारे चैनल्स पर भावी जी च्छाई होई है मेरा खौफ खतम हो गया लगता है आपके घर में ये स्मगलिंग कितने दिनों से चल रही थी मीडिया को बताना होगा आपको सर क्या इस रैकेट में आपके सास्तसुर भी शामिल है सर अपने इंफुलेंस से आप अपनी पत्नी को चुड़ाने की काफी कोशिच भी कर रहे हूं अपनी पत्नी पर कौन कों से के से दर्श करोगे सार्वी प्रेस वालों को मेरा शाष्टांग पड़ा मैरे अपने सिद्धांतों पे चलने की जो कसम खाई है उस वजह से मैं आज कभी न मिलने वाला मौका मिला है आज अरे वाह मसा हारा है लगता है पूरी बडास निकालेंगे लगता हारा है अरिवापे पूरे पच्ची साल का फ्रॉस्टेशन निकाल लिया ना सह है अवे पांडू कभी शेर को घास खानी ही पड़ती है रहे है देख मेरी मा अगर तू चिलाएगी तो कम से कम बाहर वालों को लगेगा कि तू नहीं मैं तेरी पिटाई कर रहा हूं इतनी अक्टिंग कर दे मेरे लिए अब भी बताती हूं अक्टिंग करवानी है मुझसे यह यह नो यह नो पूरी तैयारी एकदम राप्चिक है बाप कली मुहल्य नुकर में तुम्हारे पोस्टर लग चुके हैं स्कूल में किताबे मंदिरों में प्रसाद अस्पताल में दूद और केले अनात अश्रा में कपड़े पटवा दिये हैं अच्छा अच्छा ब्लड डोनेशन कैम का क् इस मेगा ब्लड कैम को देखकर पूरे स्टेट में तुम्हारा नाम रोशन हो जाएगा मेरी ग्यारेंटी है यू डोन्ट वरी हाँ भाए यह यह मेरी फैन फॉलोइंग देखके गावाले मुझे पॉलिटिक्स में ही ना भेज दे हैं औरे छोड़ना है औरे क्या है या साम कुछ समझ में या रहा है लोग इजट दे रहें कि आज मेरी इजट का फालूदा हो रहा है बड़ा लफडा होने से पहले गाड़ी गुमालो गाड़ी क्या हुआ किताब अभी तक बटी नहीं सारी की सारी ऐसे ही पड़ी है या बाड़ने का एक मक्षी तक इदर नहीं आ रही है और उदर इंदू अपने कुत्ते के जन्मद्री पर टैप्स बाट रही है चलो चलो ये लो समाल कर रखना हां ठीक से पढ़ना हां धत्त तेरी इ इदर आप बुक लेजा बेटा अरे पहन तो लेके जाओ अरे पैन तो लेके जाओ आई ये आपको लेके चलते हैं कैसे अनुखी रख्तदान है कर रहे हैं इस काम के बाद हम नाचेंगे और वो रोएगी और इसा करने वाले भगवान धरूप है क्या कर लोग उनकी तारीफ के फुल बांद रहे हैं और इतना ही नहीं तीस राजों से लोग इस रख्तदान शिविर को देखने के लिए भारी तादाद में आ रहा है और टू इस राज चल रहा है चल बाजू में आट चल रहा है यह क्या बख रहा है रहा है चलो रहा है चलो रहा है जो अन्दर शुड़ना मैं किसी से डरता होता नहीं हूं शौक के बाद मेरा जनम दिन में बदल गया आखों की रोशनी जा रही है कुछ अंदर हो रहा है धड़कने रुक रही है सारी दुनिया में पहली बार कुट्तों का रक्तदान शिविर लगाकर अमलापूर की इंदुने कई रिकॉर्ड्स बना दिये हैं घून केवल इंसान और इसे सवाल का जवाब चाहिए यह तो बहुत अच्छी बात है इंदु जैसी महान महिला का हमारे अमलापूर में जन्म हुआ यह गर्व की बात है ना खुशनसी भी वाली बात है ठीक है मेरा पोस्टर भी भाड दिया देख यार क्या दिन आ गए है कुट्तों ने हमारी इतना महान कारे करने वाली इंदु जी को कई सेवा संगों ने सेवाभार्ती विशेश महिला और आदर्श वनिता के नाम से प्रुश्कृत किया है यह गोपी पिल्ले तेरे सारे की वज़े से वह हवा में उड रही है समझा अब इस चहर में तू रहेगा या फिर मैं रहू बोल रहा हूं इस चहर से बाहर निकल जा फिर भी शरम नहीं आती ठीक है बिना टिकट के तुझे एक शहर से दूसरे शहर में भीज देता हूं सोजा बेटा नई जिन्दिकी मुबारों को गुड नाइट दुबारा मता ना जा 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 अपनी जिन्दिकी जी ले तुम क्या लगा कर उसका जनम दिन मना रही हो आखिर ये क्या है पागल हो गयो क्या तुम अगर तुम ऐसे करोगी तो आखिर तुम से शादी कौन करेगा ने दीजिए भाईया हमारी बेटी में क्या कमी है सब कुस तो है इसमें जैसे एटियम के लाइन में खड़े होते है वैसी खड अगर तुम अमलापुर छोड़ कर जाओगी तो हम कैसे रह पाएंगे अरे यार तुम सब मुझे और रही हो शादी को रोकने का अगर को युपाई है तो वह बताओ भूल तो खरीद लिया लेकिन पासवर्ड क्या है बताओ ना इसका पासवर्ड क्या है बुष्पा पी य इस चैनल का ब्रेकिंग न्यूस क्या है बुष्पाई के लिए आने वाले लड़कों ने अपनी आखों की रोश्टनी को दी पंद करो अपनी ये बक्वास ए गोपी सच कहों तो मुझे शादी करने में कोई इंट्रेस नहीं है लेकिन अब बोल रही हूँ एक हफ़ते के अ सब्सक्राइब कर लोगिए और उसके सारे दोस्त मर गए चलो अ को अश्यारी जल्दी मरें अगा इंदू कुमारी का घर कहा है एद तु बता पहले सीदे जाओ उसके बाद बाइं जाओ फिर मंदिर आएगा उसके बाद दाएमुड़ो समझे ना चलो जाओ इंडू जाओ और उसके बाद लेके राई इंदू जी का घर अरे बाप्रेश सब ऐसे चांग दूआ रहा है इस गाउं की सेवा भारती आवार्ट जिसको मिला है वो इंदू कुमारी जी का घर कहा है कहां से आयरे और उसके घर जाके तु क्या करेंगा अरे कारण नहीं जाते है का अपनी बेटी इंदू का स्वेमवर करवा रहा है क्या बहुत प्रेश में सौ एकर जमीन और फचास करोड कैस देंगे इतना जरूरी बात नहीं पता है तुम लोगों को बहुत का घर कहा है तु थुम पार एसे गारी चरा कर ऐसे उपर पहुंचा दोंगा इसे रांपशा को पता है उसने रचा है तु हमें क्यों यादे कुब बार जा रहा है सेवाम भारती इंदू कुमारीू कभा हुआ टू भी स्वामवर में जा रहा है पिहें मेरें लाओ ली किया आउखक पारर है तो अब तो कुछ जादा ही हो रहा है कोई भी हो एक दिन में एक रिष्टा देखता है ज्यादा से ज्यादा दो रिष्टा देखता है यह तो हदी हो गई जैसे कल ड्राइडे है और आज पिया कर लोग गां से शाहर से लाइन लगाने आगे यहां तक ही अमेरिका रुको रुको रुक जाओ शेवा भारती का घर कहां पड़ेगा अरे रेडी होकर तो आते ताइम लग जाएगा ना गहां हो है ना जी लेट होंगे इसलिए यहीं से यहां से भी भागो रहे यार भरी दोपहर में कभी दारू के अड्डे पर आना पड़ेगा सोचा नहीं था मेरा तो सर फटता जा रहा है या सेवा बारती इंदू जी का घर कहां है वार्ट करने वाली कुमार इंदू जी का घर कौन हो तुम सब लोग है जाल यार कहीं भाग जाते हैं बहुत भाग लिया ग्रेजुएट हो गए हो ना क्या हुआ सुबह से देखी रहे हो या किसी को सिलेक्ट भी किया जाहे कितनी भी देरी हो जाए इंदू का दूला अच्छा होना चाहिए और चोटे सब के लिए खान सुनिये जेजी कहा है आप देखी ना पांच हजार डॉलर कमाता है अच्छा है लड़का अमेरिका में डॉक्टर है अपने अमना फूर से है लेकिन अमेरिका में सेटल है भाइया अन्युक्त परिवार भी है हम लोग भी तो यही चाहते है ना भाइया इसे फाइनल कर दे क आपको पसंद है तो मुझे भी पसंद है डॉन सेल्फी प्लीज दो एकड़ बाकी है आज एक बेच देते हैं हां बोली डीडी वाले एक लाख रुपे का क्या हुआ यह एक लाख रुपे ले और डीडी बनवा कर घर पे आजा भाई लोग नया फोर आया वो मेरे दोस्त को दिये थे वो भाईया मैं जानता था कि तो जूटी बोलेगा ठी वहाँ वो अमेरिका में रिष्टा टाय करने की बात कर रहे हैं और यहां तेरी वज़े से पूरे गाव में हमारी इज़त जा रही है गोपी के लिए भी अमेरिका से रिष्टा ले आते हैं क्यों नहीं अरे अरे बैक देना समझता नहीं है क्या है मैं अपने पापा की डांट के वज़े से यहां से नहीं जा रहा हूँ मेरे इगो को चोट पहुची है इसके लिए मैं एद्रावाज जाओंगा उससे भी अच्छी लड़की पटाओंगा और तब ही इस शेहर में कदम रखोंगा उस पर अपना गहल रख चल भाए वही है क्या वही है शंकर पूल उठाना यार अब क्या करें फोन नहीं उठाएंगे वाल क्या देखना अब दुबाला पोन कलेगा ए चंद्रा तू भी फोन नहीं उठा रहा है अरे उठाना भाई अब क्या कलें ठीक है नहीं उठाते हैं तू तो मुझे बस टॉपर लेने आने वाला था ना गाउं में हम यह बहुत परिशान करता थ और हम उठी बात का बदला ले लें हैं वो पांत मिनत का ब्लेक लेगा इधल उधल तहलेगा पेल के उपर तीन बाल मा लेगा दो बाल तिगलित पीएगा एक ताय पीएगा और फिल पोन कलेगा देखना इसको कहते हैं पेवफाद दोस्त ओनलाइन तो है बासकर वेनिंग अक्टिंग कर रहे है अरे वास सुन्दर है अरे उसे के लिए तो खींचा क्यों आई बड़ी बापले यह तो लल्की आगे पौन में मज़ा आ गया इनले अब देख कित लल्की को मैं कहते पताता हूं लड़की के पीछे पागल मैं तुझे अच्छी तर जानता हूं मुझे तुमसे इस वक्त बात करनी है मैं तुमते बात तलना थाता हूं मैं तुमारी गली के आखरी घर में आई हूं यहां से गुजरते हर रोज तुम्हे देखती रहती हूं ततमे तुमारे घर के इस्त्री वाले ने मुझे तुमारा फोन नंबर दिया है अथा, I love you, साथ में बीयर पीते हैं अभी, मुझे तुमते मिलना है अभी, अभी मिलना है, अले, तुभा तुभा पहली धाल का, बीयर पीएंगे हम लोग, ठीक है, जल्दी आओ ना, मुझे आफिस के लिए लेट हो रहा है, क्या बात है, मिलने के लिए उताओ लिया है, तो लेता हूं, हाँ, काओ की, काओ की, उतने तो यही दगा बताई थी, कहां चले गई, उता, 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 नहीं ता ये, ये खोगा ये त्या, अले भाई, तु यहां पल, होटेल बुक करेगा, यार कौन आ गया इस वक्त, ब्रो, ये तेरा गाल लाल कैसे हो गया, ये, तुमा लभी होने वाला है, मेरी नाक में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे मधाल है, हाँ, अंटर वो आगे-आगे क्या जा रहे हो, आगे हीरो चलता है, अबे ये बता, तु खाना खाता या, इगो खाता है, इतके इगो की रेंज ही जांता है, अगल उलम्पिक में औ तो मैं कहता हूं यहीं दिते का और कोई नहीं लोग अलग अलग तलगी तर्थ लगाते लेकिन तुने तो ललकी को पताकल अमला पुल लाने की तर्थ लगा दी क्यों अगर तुने अपना मुव बननी किया तो उसके साथ अभी पिदवा दूगा और शादी कर रहाऊं यहीं यहीं आपका कोई बॉइफ्रेंड नहीं है अहां नहीं है मतलब जगा खाली है हां है तो क्या मैं अपलाए कर सकता हूं अफकोस अब तो दंदा चलता ही रहेगा प्यार के बारे में आप क्या कहती है मेरी राय पहले मैं सबको प्रपोस करती थी अब सब लोग मुझे खुब सूर्थी के लिए यानि कि तुम वह तूइन वन हाना अरे सुनना कर्यार कैसा शहर है आदमी औरत में फर्की पता नहीं चलता है तुम से ब्रेक अप कर रही हो तुमने मुझे नहीं है लगता तो एता ही को वहां जाकर अपलाई करता हूं मुझी अपनी शकल दुब हर मिनिट में प्रेक अब होता है और हर मिनिट के बाद वही लड़की मेक अप करके वापस निकलती है नय करका दूदने के लिए तुझसे अच्छे च्री लड़की ब्रेक अब होने के बाद शौपिंग मॉल में घूम रही है औरह स्यान अब ने पक्कर खड़ें सब देख रहे हैं विए पब में कोई मुश्किल नहीं होगी यह रे तो बीएर देना एक्स्क्यूज में एनियो पर जारे लो पर हम देंगे बिल तुम्हारा है दिल तमान दॉल लेट्स डांस अरे रे रे अभी लेकर आया था और गिर गई नो प्रॉब्लम सॉरी ब्रो सुनी यार तो खुद से यहां पर आया मुझे धक्का दिया सॉरी भी बोला मेरे फिलिंग्स का भी खयाल करना ऐसा कुछ नहीं है यार मजह लगता है यहां सॉरी बोलना भी गलत है सॉरी बोला इसके लिए सॉरी हां भाई सॉरी कैंसल ना सॉरी कैंसल तेरी वज़े से यही तेरा सर फूटा है भाई किसी ने कहाए कि आलसी बन बहुत ही बुरी आदत होती है आज उसी बुरी आदत की वज़े से मेरा भला हुआ है कभी-कभी बैड भी गुड होता है क्यों रहे गुंडे भाई लोग मैंने सही काना कि मार खाने के बाद ही समझोगे अरे एक तो उसका धक्का लगा मैं दारू लेकर आ रहा था वो गिर गई फिर भी मैं दुखी नहीं हुआ दूसरी लाकर पी रहा हूं और तुम लोगों को प्रॉब्लम हो रही है यही अपनी दोस्ते यही अपना प्यार है क्या भाई लोग लगता है मार खाने के बाद ही तुम्हें दारू अजम होती है मैं गोपी हूँ अमलापुर से सब के तबले तोट डालूगा अब तू देख हम तेरा क्या हाल करेंगे बारो इससे जिसके पास बल होता है ना वह बल इस्तमाल करके मारता है लेकिन जिसके पास इगो होता है वह अपने दिमाग से मारता है रुक रहें असल में इस लफड़े की जड़ तू ही है इस मदू ने तो पूरी प्लान को मिट्टी में बिला दिया एक और दिन वेट करते ना पूरी जादाद लेकर अमेरिका भाग जाता तुम मुझे सपोर्ट करने के बजा इस जीनगूर को सपोर्ट कर रही है और हो मेंटल मेरी गल्फ्रेंड है क्या रे यह सच बोल रहा है क्या है तो मेरे साथ प्यार कर लें बदू कर्द में फसा है फोन पे तो उसे गालियाँ दे रही थी तुमारी जैसा फ्रॉड कॉल थ टेबल खाली नहीं है चल कहीं और चलते हैं लुकना कहां दाला है बद एक मिनट में क्या कर लेगा यह पादल यह तो पूली दगाई खाली हो गई देखना एक बियर हजार रुपे की है अले गबलाइए मत यह अमला पुलते हैं अकिल बात क्या है अरे यार यह तो हद हो गई एक पैसे में दो जंग खा सकते हैं हमारे गाउं में उतना खाना मिले तहलों में यहां हल तीद महंगी है वेतल भाई को बोतल तीन देसी दारू की ले गया बैट जाएं अमलापुर से अमलापुर से बैट जाएं लिए टेंशन मत लिजी जाएं तो आइसा ही होगा यहां की सब्सें महेंगी ब्लैंट पाथ टिकन तंदूली और ताउत इंडियन नौत इंडियन चाइनीज को लियन जैपनीट अमेलकन टाइलेंड जो भी ले आओ जब पुछ अपना भाई अमलापुल जाया है कि अमना आपू थोड़ी देर में रेस्टूरेंट बंद हो जाएगा लास्ट ओड़ो दे दीजे मेले पाथ अतली मौदलों का नंबल है यह आप क्या मुर रहे हैं सर लूम तल्वित मिलेगी क्या जोग अच्छा था अब मैं बल लेकर हूं तुल्या निकल हो यह लीजिए सर बिल बिल है अटाइस थाजार रुप है अंद्रापुल सिक नाजी लाया तो अब तो तब दिदितल होता है ना क्या कलना वरिसयर साब क्या प्रॉफ्रम है आर्यापर इन्हों ने खूब दवा आके घा पिया पर ब दिल मांगने पर पैसे नहीं दे रहे हैं जब उन्होंने ओडर किया तब तुम क्या कर रहे थे हैं मैं सर्विस कर रहा था सर इमेडियेटले इन सब लोगों को बाहर निकालो और इनके पहले इसाफ़ी को बाहरे हो तुम लोग इसे गर्मी भगाने वाली ठंडा ही समझ रहे ह तुम्हें इस्टेशन ले जाकर जब तुम लोगों की अच्छी तरह से धुलाई होगी तो सारा नशा उतर जाएगा एक उंस्टेबल लेगा चलो इने दला लामते तलाओ ना तुम जोनों ना लाएको जेब में फूटी कॉडी नहीं है और फाइस्टार ओडिल में फाइस एक मेरे तल यह ललका कबलाला है काली लोको रोको रोको यालो मेरे नहीं पांसो गिनवा अले मेली तलब दे शंकर चंद्रा सिर्फ एक हजार रुबे फाइव स्टार होटल में तुम लोगों का बिल अठाइस हजार हुआ है टेन परसंट के हिसाफ से दो हजार आट सो तो म हम लोग अपने थाथ में पी लेंगे नहीं जंकर चंद्रा मुझे जीने का हक नहीं है क्या मेरी बीवी का नवा महीना चल रहा है डिलेवरी होने वाली है उसका खर्चा कौन देगा मैं कहां जाओंगा दिखिए बलेतान मत हुए कलते हम जाके पुल बॉतल पियेंगे ठीक हाहा वाग क्या बात है यह अच्छी है यह तो जा रही है अभाउ आरे तो फिर जंट्स के लिए कुछ नहीं गया तो यहां क्या कर रही हो लेकर रहो ना थांक्यू बढ़ी यहा चीची कितना मैनर्लाइस लगा है अट्टिंग जाइ मस्त बनाई है अंकाल अब तक तो वो घर चली गया होगी की बात कला है नहीं लड़की है यार एक दिन जाता न वो पड़ जाती मिस्स कर दिया तुम दोलों के वज़े से हुआ आज यह आलाम क्यों नहीं बजा डिस्टरबंस होगा सोचकर मैंने वह बन किया था अगल तुझे दान आए तो दा शर्त हार जाओंगा लगता है इसके शर्त के चकर में यह हमें जानवरों की तरह दो रहा है यार तो अब क्या क्लें चुप चाप जानवरों की तरह सोचाते हैं चल्ट अब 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 इतना ताइम निया गल्दी बता दे तो ना आए लड़की आई है या लड़की हाई हाई काम-काम कहां हमारा एड्रेस कैसे मिला रात में फॉलो किया तो रात को बताए ना चाहिए ना तब सही है या नहीं तह नहीं कर पाई थी तुम्हें मुझ में क्या पसंद आया तुम्हारी जल्दबाजी मैं सच में लखी हूं मैं तो सच में बहुत लखी हूं और कितनी दूर है जहां किसी को ना मिले अगर मिल गय तो तो फिर सब काम से गई इतना क्या तुम्हारी शादी हो चुकी है एक मेने पहले एक मिने पहले पहले बताना था यह था ना अरे रुख जा रे गाड़ी रोग से वर्ण गोनी बार दूंगा सर पे बिंद्या नहीं और माथे पे सिंदूर भी नहीं मेरा पती मुझसे प्यार नहीं मुझे तुम्हें कोई इंट्रेस्ट नहीं है यू आप तो रुख जा हमें बापने पुलीस की जीप तुम्हारे पती ने कंप्लेंड कर दी ना मेरे पती कंप्लेंड नहीं करते लाही म मुझे पता नहीं था कि ऐसा लफड़ा हो जाएगा शाधी शुदस्त्री को मैं बहन के बराबर मानता हूं क्या बहन समाज वालों को पता चल गया कि मैंने यह किया है तो लोग मुझे मार डालेंगे प्लीज शुदू हो मुझे कोई लेना देना नहीं है अरे समाज में ले जाके में भीचवाएं की क्या यह मेरी भीवी के सांदा जाने क्या करेंगा कुछ ऐता कर निलिकर दों.. पॉलामतुदे दोहेते युशत कल दो बहुत्तória.. कहो..ड़ रहा धू दो.. केम से लिए जो.. güçशत कर से निला.. में कर ये क्या है यां? कहां ले जा रहा था मेरी बीवी को देर मत किजिए सर चलाइए गुली चलाइए वरना मैं जो सच बोलूँगा शायद वो आप बरदाश नहीं कर पाएंगे पंद्रेट परसंट आपने किया है हर पल जंता की अवीदि की रखशा के बारे में आपने की की एक महिने बाद ही पतनी क्यों भाग गई घर से को मेरी अप नरी बीवी को क्यूँ ऐसना पतिए पाउर पुलीस इंस्पेटर रहे सका लेंगा जैसalet कऊनी सविद्वाएं मुझूद हैं गाउं में बहुत सारी जमीने हैं मेरी और क्या चाहिए इसे हैं पॉलिस ओफिसर है सर लेकिन उस पाउर का घर में भी इस्तमाल करो ना लंका जैसा घर बनाया है लेकिन मुठी भर प्यार भी नहीं दे पाए अरे चोड़ो यार वहां पर वह बात कर रहे हैं न इनके पास धेर सारा वक्त है जिसमें आप नहीं है अरे बसकरो यार अपनी बातों से और शर्मिंदा बत करो सोच रहा था मैंने उसे सब कुछ दे दिया है पर असली चीज तो दी ही नहीं यह असास तुमने दिलाया अतली तीट के प्यार की बात कर रहे है अच्छा प्यार प्रिये आज से मैं घर में वोटी करूंगा टाइम मिला तो ही ड्यूटी करूंगा भाईया एक हजार रुपे दो ना तो हमें तो हमार तो कि अध्यूटी साथ मेरे अच्छा काम करता है तो असनान के साथ में सैल्फी लेकर अप्ने कलेक्शन में एड कर लेती हूं जो मेरे लिए मेमरी बन जाती है एक्चुली ये मेरी होबी भी है ऐसी भी होबी होती ही क्या इस लड़की में बहुत सारे लोगों से पैसे मांगे थे लेकिन सिर्फ आपने उसे पैसे दिये कम सी कम पैसे मांगने का रीजन तो पूछ लेते अरे रुकी से ब हैलो मेरी बात थो सुनिये । अपका मोबाइल नंबर दीजिए सोरे जी एंजान लोगों से किसी टाइप का रिलेश्ण में नहीं करते हैं सुनिये कम से कम हम दोनों की सेल्फी तो भीज दीजिए ह। ठीक है आपका नंबर दीजिए आँ 9533 590 390 गोपी अमलापूर का गोपी लिखिये गोड बेज दी हो बेजी हम भूलिएगा मार शहर में अच्छी लड़कियों की कमी नहीं है आइटम डांसर को देखने जैसा क्या देख रहा है प्रो ये तो मोदे वही हिलोईन लग लग लिए इतनी कुपतूलत लल्की आकि तुझे मिली केते अब देखना उत इंदू अलुत की गैंग का क्या हाल होगा हमाल गोपी के ताथ इसे देख के वो लोग ये तो क्या कर रहा तुने वो पोटो कीती थी थी ना मैंने कटाप्पा को टेंद कर दिया अरे यार वो मेरी गल्फ्रेंड नहीं है और नहीं वो मुझसे प्यार करती है तो फेट तुने वैठी तेलपी क्यों कीती क्या तम दो मैं है अले जाए लगता इतकी ततक गही है अथा कलो तो मालता है पर भी मारता है पागल कहीं का ए देखो गोपी है वो भी लड़की के साथ खुबसूरत है ना गोपी सच में टैलेंटेड लड़का है यार श्रत के मुताबिक हाइद्राबाद जाकर उसने खुबसूरत लड़की को पठा लिया यार वो अच्छा है और हैंसम भी है उसके जा मेरी शर्त पूरी होने जा रही है मैं उससे नफरत करता था ना वो खतम हो रही है लगता है बहुत तल गई है अब तक तो वह फोटो देखकर दुख बरा दिल लेके तड़प रही होगी समझा सही बात है तड़पना ताय होते अंगल सूत्र पहनेगी ना तब भी वो है अज मैं फुली सैटिस्फाय होगी हो अखिर इसका फुली सैटिस्फाय हो गया और भी करने के बाद फुर्स है अमेरी का चली जाएगी और मेरे दियवे शॉक की वज़े से वह हमेशा सत्मे में रहेगी इसका फुली एंज्या करूंगा और वह अमलापर में नहीं है मुझे गोपी चाहिए मुझे सिर्ट गोपी चाहिए अगर वामलापूर में नहीं होगी तो वहां में जिन्दा लाश बन कर ही रहूंगा अरे इंदु तो रो क्यों रही है बताना क्या बात है बोल तो गोपी ने कुछ तो बोल यार मैं उसे अपनी जान से भी जाना प्यार करती हूँ उसके बिना में खुश कैसे रहूँगा किस से जगणा करूँगा मैं किसके साथ मजाग करूँगा पानी के बिना मछली तलबती है ना वेसे ही आज मेरा ये दिल तलब रहे है अरे यार इतना प्यार दिल मेरकर तो इंदु को यह बात बता क्यों नहीं पा रहा है वो ना करेगा इस डर्श से मैंने कभी नहीं बताया तो फेर आप क्यों बता रहे हूं उससे किसी और लड़की के साथ देख कर मुझसे बर्दाश नहीं हुआ मेरे दिल में सिर्फ वही है लेकिन उसके दिल में मैं नहीं हूँ मैं उसे I love you कहूंगा तो वही को की वज़े से ना कहेगी यह सारी बाते आप क्यों बता रही है पहले क्यों नहीं बताया हम बहुत देर कर शादी के लिए मैंने हां इसने की ताकि मुझे पता चले कि मैं उसक कि आप है कि यह ते ला म्याल काम्याब होगा ये मिलाये कीन है तादी के लिए वक्त है अभी तुबा निकल डाना उसके गल पॉंकता देख तुझे दाना होगा मेली करता में तुझे जा यार एक टिकेट अमलापूर के लिए काका अमलापूर वाली गाड़ी कहां एक नमर पर खड़ी है बाबजी तुने तुम मेरी नमर के लिए रुक जा पैसे चाहिए तो ले ले फोन दे दे अरे वो फोन तुने दिया है तुने जा सकता है तुने जा सकता है तुन्या आते बैलोर्डी ट्रें रवाना हो चुकी है मेरी तुम मेरी और Müekk догाड़ी जा हमाल दे जा है युम हाव, हम मी क्रिप्या ध्यांदे, ट्रेन नपर 12727, विशाका पत्नम से हैदरबाद जाने वाली गुदावरी सूपर फास्ट एक्सप्रिस, थोड़ी देर में प्लास्फॉम नम्मर दो से रवाना हो रही है सुनिये, मैं आपके फोन से कॉल कर सकती हूँ, ठीक है बेटा रही होगा, थोड़ी देर के लिए सिचोफ कर दूंगा तो फोन आना ही बंद हो जाएगा हलो, हलो, दिव्या, मैं इंदु बोल रही हूँ, इंदु हाई, कैसी हूँ तुम, ये नमबर किसका है, अभी मैं हैदराबाद में हूँ, हैदराबाद में, क्या हुआ, एणी प्रोब्लम ही तो है यार, तुम मुझसे मिल, फिर मैं तुझे सब बताती हूँ, अरे मैं तु बैंगलोर आई हूँ, अर्जिन प्रोजेक्ट के लिए, अब क्या करूँ, मैं दो दिन में आ जाओंगे, हैदराबाद में तो, तेरे अलावा मैं किसी को जानती भी नहीं हूँ, तुम गबराओं मत इंदु, किसी वर्किंग मुवमिन्स होस्टल में रुख जाओ, तब त नस्ती चीज पी नहीं जारी है, अपने सची दानन को काल कर जल दे, हाँ, हाँ, एक मिनट, हाँ, बोलो शंकर, अले हो कहाँ, हम लोग तुमाला इंतिदाल कर ले हैं, गल्दी से आजाओ, अरे बहुत टेंटन में हो यार, मेरी बीवी कविता जोलर्स में गई थी, वहाँ नेकलेस की फोटो लेकर मेरे पास एस्टीमेट भेज दिया है, और उसके बाद से तीन दिन होगे, उसका मोबाइल स्विच आफ पता रहा है, मुझे बहुत टेंचन हो रही है यार, वो जब तक घर पर वापस नहीं आती, मुझे चैन नहीं मिलेगा, और मैं ड्यूटी करूँगा, तब तक तुम लोग सस्ती दारू से काम चलाओ, यह सब मुझे ऐसे क्यों देख रहें, यहां बर यह इतनी भीड क्यों है, इंडु का है ? बोल ! बोल हिंडु का है !! एं रुख जाओ ! आरे समस्या का राज नहीं होता है ? इस ने काम किया , इसके ठुकड़े कर देना चाहिए नाइडू जी ? एक बार पंचागी सवखा में आने की बाद, सब को यहांस के कानून का पहलण करना पड़ेगा ! जब यह लोग सीधे हमारे परिवार का सामना नहीं कर सके तो मेरी बेटी को अपनी बातों में पहला फुचला कर यकिन दिला कर धोह चार मेरी इज्जत उछाल दी गाओं में सब के सामने हमारा सर जुका दिया ऐसा किसी भी परिवार के साथ नहीं होना चाहिए बताइए इंदू को क्या हुआ है क्या हुआ खुद पर लो पिता जी मुझे माफ कर दीजिए मैं गोपी से बहुत प्यार करती हूँ उसके बिना जी नहीं पाऊंगी मैं उसके पास जा रही हूँ मुझे ढूनने की कोशिश मत कीजिएगा आपकी बेटी इंदू मैं हस क्यों रहा है तेरी रुख जाएए गाओं में ऐसी समस्या आएगी मैंने कभी सोचा भी नहीं था आप किसी भी तरह की चिंता मत कीजिए इस समस्या का समाधार गोपी करेगा यही मेरा आप सबसे निवेदन है अमारे परिवार के एक सदस्ति की वज़े से किसी को तकलीफ हुई है इसके लिए मैं शर्मिन्दा हूँ बेटी के घर छोड़ कर चले जाने का दुख जितना उन्हें हो रहा है उतना मुझे भी है बेटियां घर का सम्मान होती है ऐसे मैं परिवार पर क्या गुजरती है मैं अच्छी तरह से समझ सकता हूँ पर इसका आरोप मेरे घर पर लगा न यह अच्छी बात नहीं है फिर भी मैंने फैसला किया है कि आज से गोपी के साथ हमारा कोई रिष्टा नहीं बहिया चलो यहां से बहिया हमारे इंदू वो हमारे परिवार को ठुकरा कर जा चुकी है हमारे लिए मर चुकी है वो जाना दो सबने डाटा इसलिए बुरा लग रहा है ना इंदू मुझ से प्यार करती है यह जानकर खोश होई इंदू प्यार करती है पर यह कैसे हुआ यह यह हुआ है तुम लोग यहां तुम लोगों की वज़ासे मेरी नौक भी चली गई फाइस्टार से नो स्टार पे आ गया बहले पैसे करूंगा यह ले क्रेडित काट काफी है हाँ अच्छा है आज तो आपने बहुत बड़ा बिल बरा दिया और क्या सर काट डीजिए सर पिछली बार मेरी सारी पगार आपके खर्चे में चली गई मेरा भी कुछ सोची है सर हां दो मल्दी त्वाइप कर ले तैंक यू ले तो थोड़ नहीं चल रहा है सर दूठला देखना यह भी काट कार्ट काम भी तो इने से पहले सोच देंगे था ना सब्सक्राइब का तो है सर लेकिन बैलेंस किसी में नहीं है इन्हें अंदर करवाकर इसे बार कर दो हैं इतनी सारी बौत लें और उतना खाना तुम लोगों ने जितना पिया और जितना खाया इतनी चीजें तो हम पुलिस स्टेशन में एक हफ्ते में भी नहीं खतम करते हैं तुम लोगों का पेठ है या फिर कुवा है इसका फैसला पुलिस स्टेशन में करते हैं कॉंस्टेबल्स जीप में डाल दो इने अगली बार कॉंसे होटल में बताजी ना अरे गेट तो बंद हो गया कोई दिख भी नेरा है हलो कोई गेट खोले है प्लीज करन हो बेटी तुम यहां एक होस्टल में रहती हूँ मैं लेट हो गई तो वहां का गेट बंद हो गया तुम लड़की हो इसलिए तुम यहां सोजाओ मैं वहां सोजाता हूँ बंद हो फिलिया हूँ यहां सोजाओ मैं खड़िको फवट अवट दो वहां सोजाता है तो अवां सोजाता है वहां सोजाता है दो थेख वां कि अवां कि फोन उठा यार किसका फोन बज रहा है एक बार तो उठा ले वो फोन मेरे इंदू के निशानी है किसका फोन होगा अरे अरे प्लीज उठाना यार गोपी गोपी का फोन है क्या पासवर्ट होगा भाई फोन तो खरीद लिया लेकिन पासवर्ट क्या है पुष्पा सुनो ना इंदू सीधे तुमसे बात करने का मौका नहीं मिला तो मैंने सोचा जो तुमसे कहना है वो फोन पे ही रिकॉर्ड कर लेता हूँ दिल को थोड़ा सुकून पहुँचेगा यह जो फोन है ना मेरी जान है पता है क्यों क्योंकि यह तुम्हारी वज़े से खरीदा है तुम्हारी निशानी के रूप में एक ही तो चीज है इसलिए इसे मैं खुद से कभी दूर नहीं कर पाता हूँ जब भी देखता हूँ तुम्हारी शैतानी और तुम्हारी शरारत ही यादाती है इंदू तुम्हारा प्यार मिलना मुम्के नहीं है मैं जानता हूँ लेकिन मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ इतना चाहता हूँ कि अगर तुम नहीं मिली तो मैं पूरी तरह से पागल हो जाऊँगा इंसान जब परेशान होता है तो वो अपने परिवार वालों को सब किच बताकर अपना दुख हालका कर लेता है लेकिन मैं तो हो इतना बदनसीब हूं कि अपनी परेशानी में मैं किसी को नहीं बता सकता मैं सोचता हूँ अगर यह फोन कहीं खो जाए और तुम्हें मिल जाये तो मेरी सारी परिशानिया तुम तक पहुंच जाएंगी और तुम समझभाओगी कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ एक बात और, हाँ, तुम पिले रंग की साड़ी में खूब सुरत लग रही थी लग रहा है मैं आतिराथ सो ही नहीं पाऊंगा हुआ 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 है शहर में कलरा को एक यूती की बेरहमी से हत्या कर दी गई है जिसकी हत्या हुई है वो सोचल अक्टिविस्ट पूर भी है ऐसा पुलिस का कहता है एटीम से पैसे निकालने को नहीं आति मेरी मदद कर दोगे इसके बारे में चार्ज परताल कर रही है जी अभी आता हूँ बोलिए मैडम एक रीचार्ज करवाना है नंबर बोलिए नंबर है 9533-590-390 मेरा मोबल स्विश्ट पूर गया है चार्ज कर सकती हूँ क्या हाँ ठीक है लीजिये माजी संभाल कर रखना तुम्हार बहुत बहुत शुक्रिया नंबर गया है झाल झाल गोपी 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 रुको गोपी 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 अने उठाओ इसे कोई फोन करो एम्परेंस को बिलाओ क्या हुआ है एंदू गोपी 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 इंदू इंदू मैंने गोपी को तेका था गोपी कौन है कम ओन, असल में हुआ किया बताओ मोबाल, मोबाल, वो तुम्हें वही बूल गई मैं कॉल करती हूँ, ठीक है, हलो, सुनिये, का चाहिए, मेरा मोबाल अंतर रह गया था, दुकान अभी बंद है, सुभाई येगा, ये भगवाद, उन चोरों की वज़र से शेहर के सारे बाज मेरी नौकरी चली गई है, तर्विय ही एक बार बचा है, इन्हें इस बार में आन से जाना तु बात रूम में बैठता है, रस्टमस की बचीवी दानु पीना बन कर दे तब तरह पेठीक रहेगा, ला दे मुझे, जल, थैंक यू, आरा है, वही आरा है, मूह तुपाले, एक्स्क्यूज में से, अबे, चोरों तुम लोग, यहां भी आगे, मैं तुम्हें तुम्हें दूगा, अले, रुको, गस्तमस की दालू लेके जाना पाप है, रुको, शादे, मैंने दाल, हमें हमाली दालू ताहिए, ये लेकर डाला है, कहो आपकले, ठीक है, एए, इनने सर्विस दो, इल्कल सर्विस दहीं दूगा, है, मैं बोलना हूं दो, जाहे, कुछ अरे निखलो या जाए अरे सावट कीज़ ज़ाए सावाट कीज़ ज़ू निख रहें जादा हो रही है बन्जारा हिल्स के एएसाई सत्र नारायन शेहर के कुछी यूखों का ग्रुप बना कर फाइव स्टर होटल के हाइटेक बार्स में भेज कर उन्हें तभियस से दारू के लिए बोलते हैं उसके बाद बिल नहीं बढ़नाय कहकर अरेस्ट करने का नाटक करके उनके पास से पांसो या हजार रुपे का नोट लेकर छोड़ देते हैं कुछी दिर पहले सत्र नारायन को रैड हैंड़ पकड़ने वाले कमिशनर ने बताया कि ये स्कैम शंकर और न करो चलो एक मिनट ये में हात में डालो अले लुको याद क्या कर लियो है इन्हें कितना भी मार लो इससे ज्यादा रिकवरी नहीं हो पाएगी इसमें से सिम निकाल कर नए सिम डाल देना स्कैम के सूत्र इधरे सत्य नारायंड के बारे में जानते हैं बोले सर्ड मेरी पत्नी ही मेरी दुनिया है और अपनी सेलवी के साथ मैं बहुत खुश था ऐसे दोछोरों मुझे इस धंदे में लाकर मुझे बर्वाद कर दिया सुनिये कमिशनर सायर मुझे एक गंड़े के यह इसे ही है, सर, मीडिया, इसी को भी फसा दिते हैं अरे इसने तो मीडिया के सामने मेरी इज़त खड़ाब कर दी इस पर इतने सारे केसे सामने मुझे खोलना इतना खतरनाक है पुली स्टेशन में प्रैस को क्या-क्या बोला जा रहा है, आप देख रहे हैं ना माई बाफ, मीडिया से एक मिनिट और बात किया तो मुझे फासी हो जाएगी, मैं मुह नहीं खोलूंगा सुनिये, कल में अपना मुबाइल यहां चार्जिंग पे रखकर भूल गई थी हाँ, मुझे पता है, आपका फोन पुरा चार्ज हो गया है, यह लीजिए थेंक्यों सो मुझे, हाँ, थीके, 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 हाँ, चलिए उतर ये, जलओ जली से रोखना दो, येलो पैसे, ये ज्या, डेर्षो क्यों देरे हो बढ़िया हो तुझे कोई तमेज है भी हा नहीं, अरे डेर्षो की क्या बात करता है धाए सो देति में तुझे, तुने मेरे इगो को हर्ट किया है समझा देना था मुझे लेकिन अब नहीं दूंगी इस उंबर में कौन सा इगो है क्या जानता है असल में रामपूर की हुमें मुझसे कर पंगा लिया ना तो तेरी खाल खीच कर दूप में टंगा दूगी तो बुढ़ी आस रोड से है अब बुढ़ी वारत पर अपनी ताकत क्या दिखा रहा है पहलवान के जैसे आया है जवान है ना तो उसे लड़ता हूं गुट एक नहीं पाइस अंधिया पैसे आप वाल योगा करने के जगा तुम लोग यहां पर इको दिखा रहे हो शांत रहने वाली जगा पर जगला कर रहे हो क्या परशानिया तुमारी हो एविद में विच में क्यों बोल रहा है तुझे भी लगा मुझे लगा इना इतना जाकर उसी से पूछ ले कि सुन्दराजन कौन हो बता देगा तेरे को भाई सॉरी भाई सॉरी एक बात बोलता हूं सुन ले इस एगो को घर में रखकर अपने दुश्मन से प्यार कर लाइफ अची चलेगी समझा गया समझ गया बाई तो जा फिर जाकर ग्राग देख चल जा अरे जा और बेटे तुम्हारा हाल देखकर लगता है कि तुम हैदराबाद में नाया आया हो कौन से गाउं से आयों यहां पर जी मेरा नाम नाम को पी है मैं अमलापूरशाया हूं क्या अपने अमलापूर से हां अरे वहां की हरयाली नारीयल पानी भैते जर्णे सुखी में तो बात करते करते पुरा दिन ही खतम हो जाएगा चलो हमारी खर चलते वहां चलकर बाते करेंगे जी नहीं सर इतना प्यार दिखाने के लिए बहुत-बहुत छोक्रिया सर अरे तु ऐसा क्यों बोल रहे बेटा तुझे देखते ऐसा लगा जैसे तु मेरा चोटा भाई है चलो वह सर ठीक है यह लो यह काड़ रखो इस हैदराबाद में तुम्हारा एक बड़ा भाई है यह मत भूलना अच्छा बुरा जो हो बस अपने भाई को एक फोन कर ले ना भाई आ जाएगा ठीक है ना जी सर गाड़ी निकाल रहे ना तुम्हारे सामने मेरी जबान झोटी पढ़ जाएगी यह सोचकर सुप था मा चुंता कहीं का वह सब énorme और प्यार रणा सुन मा, मैंरे का सुनには.. मा.. अरे रंगा.. यह तो गोदावरी का बेटा है ना.. बेटा यह तुम सही कह रहे हो.. यह वही है.. आरे सुनिए भावू.. गोदावरी का बेटा है ना.. स्कू सुनिय अ.. क्यों बेटा.. तुम बिना कुछ बोले.. वहाद से चले गए वो मुझे एक जरूरी काम याद आ गया था ठीक है बेटा मैं एक बात पूछ रहे हूँ बुरा मत मानना हां मेरी मंगा के लिए रिष्टा देख रही हूँ एक अच्छे लड़के को ढून रहे थी लेकिन तुम यहाँ पर मुझे मिल गए तुम्हें एतरास तुन नहीं है न मेरी मंगा बदनसीब है कौन है वो नसीब वाली लड़की है इन दो यादे यादे तेरी यादे मुझे को रुलाए मुझे को सताए कोपी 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 मेरा नाम कोपी है तुझे क्या मैं उल्लू दिखाई देता हूं सोचा मडर करके आसानी से भाग जाएगा लेकिन कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं इसे प्यार में भसाकर बड़ी बहरहमी से मारा तुने यह लड़की कौन है मैं नहीं जानता हूं बस एक ही बारिस के साथ सेल्फी ली थी सर लेने के लिए तु बहुत बड़ा सलेपरी थी है क्या चल्ड गोपी और रचार एइड़ दूड़ मेरी मात इंदो घोपी इंदो चल्ड रचार वैसर आपको कोई गलत फैमी हुए है सर गोपी ऐसा नहीं है सर वह बहुत अच्छा है सर लिए इसे छोड़ दीजे इसका character certificate मत दो, अपने घर वापस जाओ, ये धोखे बाज है प्लीज सर्व प्लीज सर्व अजाओ इसे सर गौपी सर गौपी गौपी एंदू गौपी एंदू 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 इंदू एंदू गौपी इस चलिजाओ एंदू प्यूपी कर nic प्यार के नाम का जाल बिछाया चाल में पहसा बन्हुमा होने के बाद बेरहमी से मार डाला अम्रापूर के ओल्भी नाम के व्यक्ति ने बंजारवा हिल्ज के पूरव hm पुरिवी नाम की लड़की से प्यार का नाटक करके उसे बेरहमी से मार डाला छिपकर घूम रहे गोपी को पुलिस ने आज अरेस्ट कर लिया है पकड़े गोपी का इंवेस्टिगेशन बंजारा हिल्स के डीसी पी चंदर शेखर कर रहे हैं देखे डीसी पे चंदर शेखर अरेस्ट प्रमीडिया को क्या बताया है गोपी नाम का वैक्ति आमलापुर से पुरिवी नाम की लड़की किसने हत्या की है इंवेस्टिगेशन चल रही है कमपलीट होते ही सारी डिटेल्स बताएंगे यह सब क्या है बेटा तुछ पर का इल्जाम पुझे बहुत किया मेरा श्रावी तुझे लगा है नहीं पर यह सब क्या है मैंने कुछ नहीं किया यह हमें भी पता है पर तुछ पर से यह इल्जाम हटेगा कैसे निकलने का कोई रास्ता नहीं है क्या यह लो रखो इस हैदराबाद में तुम्हारा एक बड़ा भाई है हमत बुलना है नमस्कार सर नमस्ते यह मेरा बेटा है तो फेर यह कोई महान आत्मी है या महात्मा है मर्डर किया इसने पर से चल निकल यहां से चल निकालो ने चलिए बार चलिए अब हमारे सुन्दर राजन जी अपना चैक सांस्ता को परदान करेंगा मुझे ये कलास लेना, स्पीज देना ये सब नहीं आता है लेकिन मैं अपने युवाओं से एक बात सीधे सीधे पुछना चाहता हूँ अरे भाई, तुम्हारी वज़ा से तुम अकेले बरबाद नहीं हो रहे हो, तुम्हारा परिवार, तुम्हारा गाओं, तुम्हारा राष्ट्र, तुम्हारा देश बरबाद हो रहा है, जरा समझो, मैं क्या कह रहा हूँ, अरे भाई, इस नशे को छोड़ दो, है क्या इस में देखो अगर मैंने कुछ गलत कहा हो तो उसके लिए मैं माफी मांगता हूं आप लोगों से भाई सब जरा है माइक पकड़ना एक मिनट के लिए हलो कौन बोल रहा है मैं गोपी का पापा हूं कौन गोपी वही जो अमलापूर वो अमलापूर का गोपी जी सर हाँ क्या हूआ अच्छा कौन सा पुलिस टेशन हाँ हाँ गोपी एंशन मत लो मैं आज चुका हूँ मैं सब संभाल लूँगा जा संभालेगा बे हलो डीसीपी साहब मुझे लोग सुन्दर राजन कहते हैं वैसे तुम एक बिजनेसमैन हूँ लेकिन साथ मैं सोशल सर्विस भी करता हूँ तो मैं क्या करूँगा साब हमारा गो मैं सुनो मैं होम मिनिश्टर बोल रहा हूँ मैंने सुना है पुलिश टेशन में सुंदर राजन जी आए संभाल कर नहीं तो तुमारा ट्रांसफर हो जाएगा मैं कौन हूँ और क्या हूँ अब तुझे समझ में आया ना हमारे कोपी ने मर्डर किया है इस बात कर तुमारे पास क्या सबूत है देखिए डिसीपी सहब अकॉर्डिन टू सेक्शन 50 ए अक्यूस से संबंदित केस की जानकारी उनके ब्लड रिलेशन्स को ही बतानी बहुत ज़ादा गर्मी है इसमें इसने दस लोगों को पब में थोड़ा रहा इतना काफी है या और कुछ चाहिए जो बोलना है कोट में बोलना आउट हत्या के गुना में आरोपी पाए जाने वाले गोपी को कोट 14 दिन के रिमांड पर भेज रही है अबे देख क्या रहा है खाएगा क्या नजर नीचे तोना नहीं क्या अगरेशी का तुम मारेगा मुझे क्या नजर बढ़ेशा डैरा हमंदे ज़्यां जकर क्या पर आवायовор मुझे मलतड नंग पंधिघ के मुझें इनग पर आवो आवैऎी खाणो पेड़ेशा मुझे chicks कि ले diligent ले ले हु़रerd कि ले ले हु़र Ming वह बहुर्षर कि ले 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 लो स्थ लो क्या हुआ दा है लुगेंग इस आई पर में चोट आईया है सर में चोटी इंजरी है पुल्से इस और राइट वी गौट लॉट लॉज्ट इसके पुराने जवाईया ही आगे कंटीनू रखिये नमस्ते दोक्टर इसकी कंडिशन कैसी है एक्सेसिव ब्लीडिंग हुई है नथिंग तो इसे डिस्चार्ज कब मिलेगा विधिन टू थ्री टेज ही विल बी डिस्चार्ज सार सार क्यों भै शांती से नहीं बैठ सकता क्या तो इस तरह से मर्डर्स करता रहेगा तुझे लगता है कि हम देखते रहेंगे तुझे मेरी बात तो सुनिये सर इसने जरूर कोई प्लान बनाया होगा ओके सर अगर जरा भी हरकत की तो गोली चला देना इसके डिस्चार्ज होने तक सावधान रहना मारना तो है उसे जिन्दा नी छोड़ूगा ए चिगरेट उसने किया क्या है इसका नाम कोफी है अमलापुर का है इसने कुछ दिन पहले एक पुरी भी नाम की लड़की का मुर्डर किया है मुर्डर किया है तुम जाओ इसने की हिम्मत की है तो हमारे मानने पर दुबारा मारता यानि हमारे मुताबिक वो मदर तुमने नहीं किया है क्यों बे मदद चाहिए जों से मार रहा है दर दो रहा है कोई बात नहीं रहे तेरी तो सोरी भाई करना पड़ रहा है नो प्राब्लम सर गोपी जिल से भाग चुका है सर अरे कोई बात नहीं थैंक यू सो मच अब क्यासे हो मैं ठेक हूं नमस्ते सर गुड मॉर्निंग देखो गोपी आज जो हम पती पतनी इतने खुश है उसकी वजे तुम हो अब आज अगर तुम किसी मुसीबत में हो तो हम ऐसे कैसे रह सकते हैं गोपी नाम का क्रिमिनल फरार है डिखाय दिया नहीं सर दो घंटे से हम यहीं पर हैं दिखते ही घोली मार देना उसे यस सर गोपी डिसी पेस आप चले गए हैं डोंट वरी मैं हूना तैयार होकर आजाओ ब्रिक्फस्ट करते हैं ठीक है सर यह सब कैसे हुआ गोपी वो लड़की है कौन और तुम इस केस में फंसे कैसे कितना भी सोचों कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर यह सब जिसने भी किया ना उसका मेरे हाथ और खुन जरूर होगा शान्त हो जाओ गोपी शान्त नहीं हो सकता जो भी हो रहा है उसने मेरे इगो को तोड़ दिया है सर मर्डर वाले दिन तुमने उस लड़की के साथ पूरे 45 मिनट बात किये मैं इस बारे में नहीं जाता हूं सर उसी दिन मेरा फोन रिलवे स्टेशन से चोरी हो गया था तो फिर मर्डर के दूसरे दिन ही उस लड़की के ATM कार्ड से 40,000 विड्रो क्यों किये सर सर ये वीडियो आपको ATM की CCTV फोटेज है डिपार्टमेंट से बिलिये मुझे मैं उस दिन वहाँ चाय पी रहा था एक दादी मा मेरे पास आई उन्होंने कहाँ कैश वेड्रो करना है तो मैंने कर दिया हत्यारा चाय जो भी हो उसने बहुत ही चालाकी से तुम्हें फसाया है ऐसा भी हो सकता है कि वो तुम्हारी पहचान से हो अच्छा ये बताओ तुम्हारी पहले किसी के साथ कोई दुश्मनी तो नहीं थी जरा याद करो मेरी किसी से भी कोई दुश्मनी नहीं है सर तो फिर पब में इतने लोगों को क्यों मारा तुमने तुम्हारे एग्रिसिव नेचर की वज़े से हमारा डिपार्टमेंट इस कंक्लूजन पर आया है कि ये मडर जरूर तुमने ही किया है गलती मेरी नहीं थी सर जानबूच कर उन लोगों ने मुझसे जगडा किया पब के जगडे के बारे में आपको कैसे पता चला किसी अन्नोन परसन ने टीवी में तुम्हें देखकर हमारे डिपार्टमेंट को इनफर्म किया अभी कुछ-कुछ समझ में आ रहा है पब में उस दिन हत्यारा मौजूद था सर मेभी हो भी सकता है पर तुम उसे पहचान होगे कैसे जरूर पहचान लूँगा सर उसने गोपी के इगो को हट किया है उस इंसान को मैं कैसे भी पकड़के उसके इगो को चूर-चूर कर दूँगा गोपी देखो इन हालातों में तुम्हारा बाहर जाना अच्छा नहीं होगा लेकिन मैं घर में रहके क्या करूँगा सर चाहे कुछ भी हो जाये मुझे जाना ही होगा एक मिनट गोपी गोपी इसे रख लो इसकी जरूरत पड़ेगी तुम्हें और मेरी गाड़ी ले जाओ किसी को तुम पर शक नहीं होगा अगर जरूरत पड़ी तो मुझे फोन करना जी सर थैंक यू सर अपना खयाल रखना गोपी तुम सही कह रहा हूँ जीप में बैठो मैं नहीं होगी प्यार की बात लोग समझते ही नहीं हेलो डीज़बी ये क्या जबर्दस्ती है तुम पुलिस वाले हो या मावाली हो अरे बीस सड़क पर एक लड़की को घशिट कर ले जाओ ऐसे तुमारे किस कानून में लिखा है बताओगे मुझे सब क्या चल रहा है तू को नबे हर बार मेरी ड्यूटी के भीच में आ जाता है अगर जादा बोला तो भूल कर दुगा क्या है गोली चलाओगे अरे तुम जैसे लोग ही बिल्ली ने दूद पी लिया कहकर उसकी मा को एरेस्ट करते हो अरे तुम में दम है तो गुनेगार को पकड़ कर दिखाओ अरे भाई इसकी तरह मासूम लड़की की इजद बीज सड़क पर उतारने में कोई मरदान की नहीं है तुम क्या समझते हो कि ऐसी दादागीरी पब्लिक के बिच में दिखाओगे तो पब्लिक तुम्हारी दादागीरी चुपचा परदास्ट कर लेगी अरे आओ बहलो इस लड़की को अगर कुछ हुआ ना तो हम यहां से नहीं हटेंगे हम किसी से डरते नहीं है क्यों बहनो पब्लिक को मजाग समझते हैं पुलिस वाले जलो बेटी हमारे घर चलो डरो मत बेटी डेखो मैं उस डीशीबी के जैसा महीं हूँ मुझसे बिलकुल मत डरो मैं तुम्हारे भाई जैसा हूँ चलो आओ मेरे घर चलो जलो आओ बेटा बेटा श्कार करो सब को ठीक से चेक करना कोई भी छूटना नी चाहिए कि अव्यू अव्यू आओ आओ निकाल खाली काँ चूपर मत कर पूरा हेल्मेट निकाल कि आपके जान सकता हुआ तुमने मेरा रास्ता क्यों रोका है यह तो पीकर गाड़ी चला रहा है उपर से पुलिस पर ही चिला रहा है क्या तु अब तो तु गया चल गाड़ी साइड में लगा और पहले फाइन निकाल मैं फाइन दूंगा क्या देना पड़ेगा फाइन अब यह तक मैंने बिना लाइसंस कि कभी गाड़े नहीं चला या एंप फेक्ट यूमन बिंग यू अंडर्स्टेंड अर्य मुव पर क्यों थूख रहा है यार्शाब मुझे क्या पदा साब मैं क्या बोल सत्ता हूं ने भी किस से पूछ लिया अजा चल वो सब चोड़ प अब लाइसंस निखा लू तुझे ही निकालना पड़े लाइसंस दे अच्छा वो क्या लिखाया बता हूं वाहन धारक के पास जरूर लाइसंस होना चाहिए यह लाइसंस इस से बांगो चलाट मुझा अब तो तो क्यो ड्राइब कर रहा है यह बता है मैं बार से आ रहा थ यह बोला पर चला नहीं पाऊंगा तो मैं चला रहा हूं इस अलोजिक मैं यह लोजिक यह बोल रहा है अरे इंस्पेक्टर तुमारी प्रोब्लम क्या इस लोजिक से तो ब्रहमा भी नहीं बचेंगे समझा अच्छा ब्रहमा हाँ ठीक है अप्सोन ट्रिपल राइडिंगा फाय है ट्रिपल राइडिंग का फाय है इस जो के बोलो तेरी तो टीन लोका है एक दो तीन कैसे हुए एक दो और आदानर दाई कैसे हो गया एक दोर पूरा गाना सुनने के लिए आस्तों आधानी के बात की ये दूसरी लड़ाई लड़ रहा है चलो अब चलना है या दिखा रहा है जाओ देखू क्या हो रहा है जी एचाओ देखू क्या हो रहा हुदर अब भाई साब ज़र एक मिनिट ये लिए लिए जी शुक्रिया कौन है रह तू और तू मुझसे क्या चाहता है ये रही फाइल इसमें शहर के पिक पॉकेटर्स और चेंड स्नेजर्स के सारी डीटेल्स मिल जाएंगे यही है सर उस दिन इसी ने मेरा फोन चुराए था यह है यह तो एक छोटा सा चोर है इसका नाम चंदू है सिकंद्राबाद इलाके में रहता है इसे हमने कई बार पकड़ा है बेल पर छूट कर वापस से चोरी करता है लेकिन इसने किसी का मर्डर किया होगा मुझे नहीं लगता लेकिन गोपी इससे हमें क्लू जरूर मिल सकता है भूपकरन कर जाएगा रूपकरन जो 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 भूपकरन जो जो बाई सब रसी से बांते हैं चैन से बांते हैं लेकिन भाई तुमने तो बेरहमी से फैवी क्यूक से चिपका दिया इस वक्त मेरा तुझ से बात करने का जरा भी मोड नहीं है फिर भी मोड बदल कर एक सवाल पुछता हूं और उसका बिलकुल सही जवाब देना उस मोबाईल के बारे में नहीं बाई वो तो कब का गुम गया भाई मैं तुमें नया मोबाईल ले कर दूँगा भाई मुझे छोड़ दो भाई मेरा फोन चुराने के बाद उस लड़की के फोन उठाया था भाई उधर से कुछ लड़कों की आवाज है और लड़की की चिल्लाने की आवाज आ रही थी भाई वहां क्या हो रहा था पता नहीं भाई लेकिन वहां कुछ तो गड़बड हो रही थी सोचकर मैं चुप-चाप सुनता रहा भाई वो लड़के उस रही दे रहे थे भई लड़की बहुत चिल्ला रही थी थोड़ी देर बात उस लड़की को बहुत मारा भाई लड़की का मअड़ कर दिया हो यह सोच कर मैंने मुवायल वही पार्क में फेंक दिया भाई कि is this स्यूदा मैं कुछ नहीं जानता भाई मताब क्या बात कर रहे आप तू देख हम तेरा क्या हाल करेंगे मारो इसे सॉरी सॉरी आपकी पर्मिशन के बिला मैंने सेल्फी लेए उर्वी की बेहरेमी से हत्या किये बेटा एटीम से पैसे निकलने को नहीं आते मेरे मदद कर दोगी उसने बहुत ही चालाकी से तुमें फ़साया है अरे गोपी तु कैसा है रहे है मैंने तेरे साथ बहुत बुरा किया ना सच मैंने तेरे साथ बहुत बुरा किया ना मैंने नफरत से तुझे भागाया था और तु प्यार से मेरे पास आ गया भरोसा करने में तुझ से बढ़कर और कोई नहीं है मेरे दोस्त मेरे दुख में मुझे संभालने के लिए शुक्रिया थैंक्स अरे गोपी गोपी रुग्जा अरे कहां जा रहा है गोपी रुग्जा गोपी कहां जा रहा है रुग्जा गोपी अरे रुखना ए टॉमी यहां कर सोजा भाईया, आप यहाँ इस देदी कुछ जानता है तू भाईया, उस दिन आपने मुझे एक हजार रुपे दिये थे ना तोन हजार रुपियों से मैंने इसका हिलाज करवाय था थैंक यू यह देखर उसने मेरे साथ सेल्फी कीची थी तो उस लड़के के बारे में कुछ जानता है या मैं कुछ नहीं जानता भाईया प्लीज बेटा सोच उसके बारे में कुछ तो याद कर बोलना बेटा जुबली हिल्स चेक पोस्ट के पास प्लीज बोलना बिटा प्लीज बिटा बोल जुबली हिल्स चेकपोस्ट के पास एक बार मिली थी गाल ले लीजी चोटो तो इथर दीधी आ तुम यहां क्या कर रहे हो दीधी पैसे दीजे न पैसे क्यों और यह क्या है मुझे कोई देख रहाँ होगा अरे, नमबर ठीक से देखा, नए पैकेट दीदी को दे दिया, सोरी दीदी, ये गलती से आपको दे दिया, ये पैकेट में क्या है, हर रोज रात में तीन भहिया आकर मुझे पैकेट और कार्ट्स देते हैं, इस कार्ट पर जो नमबर्स होते हैं, उस गाड़ी वालों को हमें कि एपेदी के समद होता है और वह पैसे देते हैं यह पैकेट वह किसकी सो को देपे हैं हम जैसे बच्चों को दे ने हैं नहत्ति उम्हारे साथे मुझे और कहा है नहीं तो में पहचानूंगी कैसे उनकी शोर्ट का पॉलर भी मेरी तरह उपर उठा होगा अच्छा ठीक है ठीक है सारे पैकेट्स मुझे दे दो भाहिया मुझे मारेंगे तुम्हें कोई कुछ नहीं करेगा यह देखो यह लूपैसे तुम्हारे पास जिसे पैकेट्स है मुझे द करेंगे मुझे परिशान कर रहे हैं अरे बंजारा हिल दिलकुस नगर राम नगर अलग जगह से फोन आ रहे हैं कस्टमर्स कॉल करके टॉर्चर कर रहे हैं राका अरे अगर माल पहुंचाने तो फिर माल गया कहां मेरी तु कुछ समझ में नहीं आ रहा है शहर में कुछ न कुछ हो रहा है इसका पता लगाओ ए तू पहुन रहा है तो पहुन रहा है मुझे संदराज कहते हैं मैं बिजनेस करता हूँ और सोशल सर्विस भी करता हूँ अरे आप लोग ड्रेक्स छोड़ दो आखिर इसमें रखा क्या है सुनो इमानदारे से मुझे छोड़ दो वर्रा तुम सब को मैं पुलिस के हवाले कर दूँगी वाँ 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 चोकरी का बहुत उबलता हुआ खून है मुझे पकरवाने के लिए तुम्हें यहां से बाहर निकलना पड़ेगा मुझे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं वो लोग ही यहां आएंगे अच्छा कैसे अरे कैसे आएंगे बताओ ना तुम ऐसे नहीं समझोगे रुको मैं अभी पुलिस को फोन लगाते हूँ अच्छा सुनो मैं तुम लोगों को बता देती हूँ मुझे कुछ भी हुआ ना तुम लोग जिन्दा नहीं बचोगे इस लड़की से मैं प्यार से पेश आ रहा हूँ तो यह मुझे ही होशयारी दिखा रही है माहत यानि तुझे मजाक लग रहा है सिगनल के पास छोटे बच्चों से ऐसा काम कराते हुए तुम लोगों को बिल्कुर शर्म नहीं आती तुम कैसे इंसान हो ठीक है मैं भी अब देखती हूँ तुम अप्रेल बिजिस कैसे चलाते हो इसको ले जाकर दपना दो भाई इसने फोन अन करके सारी बद किसी को सुनाई है भाई ये है गोपी अमलापुर से बहुत तशन में रहता है कलब में इसने हमारे आदमियों को मारा था शुआ बाई चैड़ाँ बाई प्रभ्णाफ highlights प्रणियों करें विभ्णाप। थरकें ये आयो जो ना थी जूआ करें था भी आद करेंदेजिए सब्सक्राइब आप नहीं आप नहीं आप नहीं आप पीछे रही है कोई कली मिला हत्या बहुत बेरह्मि से की गई है सर स्पॉट से कुछ दूरी पर एक हैंडबाय N. और एक सैलफन मिला है सर लास्ट डायल नबर बॉइफ्रेंड का था पैसालिस मिनट तक दोनौं की बात हुई फोन गैलरी में दोनौं की एक सेल्फी भी है सit इसकी प्रोफाइल पिक और सेलफी दोनों एक ही हैसा, डेफिनेटली उसे ने मर्डर किया होगा, कितनी बार उसको कॉल किया, स्विच ओफ आ रहा है, हमने प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दिये सा, ओके, और क्लूज ढूनने की कोशिश करो, 24 गंटे के अंद वह गाव का गावार जेल से बाग कर हम लोगों को टेंशन दे रहे हैं, एक बार मुझे मिल जाए मैं उसे वहीं मार दूंगा कर दूंगा हुआ! किसे घूड़ रहा है? किसे घूड़ रहा है? मेरे सिर पर मुड़रर का थपा लगा है ना? उसे हकीकत में बदल रहा हो तुम लोग बीटा, बीटा, बीटा उठो, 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 उठो भाई, वो मिल गया, अमने उसे मार दिया अखरी सांस ले रहा है, बोलो तो उसे खातम कर दूँ हाँ भाई, वो आमार प्रीट चेंटर में बैठा है लगता इसको मैटर के भारे में कुछ पता नहीं है कैसे भी करके उसे एट्यम काड़ यूज करवाओ अरे माजी माजी ये पैसे रखो और उसके पास जाकर इस एट्यम काड़ से पैसे निकालने को बोलो जीना मुश्किल कर दिया था अब तु कैसे जिन्दा बचेगा देखता हूँ थो ये उस्काणने के बनाए मेरे सामराज्य को बीस मिनट में दफनानेगा तुने कैसे सोचा? कैसे सोच लिये? चैसे सोच लिये? अस दिन पार्क में तुमें कहर बुला कर किया मैंने बात करने के लिए बुलाया था मारना चाहता था पर उस दिन तिरा ताइम अच्छा था इसलिए तु बच गया लेकिन आज कहाँ जाएगा तु गाउं में ठंडा चावल खाने वाला तुछ में इतना ही को है तो शहर में धक्का मुखी खाने वाला मुझे में कितना ही को होना चाहिए अले गाम वाला ये सोच कर मैंने इसको केस में फसा दिया लेकिन ये तो बहुत ही खतारनाक निकला काम करना मर्द की मजबूरी है ये सोच कर ड्रग का धंदा चालू किया तो तुने मेरे धंदे में क्यों टांगर आई रहे ए देख मुझसे पंगा लेगा तो मैं छोड़ दूँगा लेकिन मेरे धंदे से पंगा लेगा तो मैं जान से मार दूँगा तुझे जान से मार दूँगा उसने पंगा लिया इसलिए वो मर गई तो तू क्या बहुत बड़ा हीरो है तू मुझे पकरवाएगा झाल पकड़वा पकड़वा रे पकड़वा रे जेल में रहता तो कम से कम थोड़े दिन तो जिन्दा रहता लेकिन बाहर आकर क्या कर लिया तूने मेरे हाथो कुट्थे की मौत मर रहे ने तू अब पागल है ये इसको जीने का कोई हक नहीं है मैंसे अपने हथों से मारूं को इलना मत खुद को हमारे हवाले कर दो मुझे मत मारो मैं अपने आपको कानून का हवाले करता हूं DCP, मुझे मत मारो गोपी निर्दोश है जरा लेट से पता चला तुम्हारी पूरी कहानी पूर्वी ने कुरियर से भेजी थी गोपी का पीशा करूँगा तो तुम जरूर मिलोगे मैं जानता था मेरा गेस परफेक्ट था स्टेशन में आकर तुने कितना नाटक किया था याद है पुप्लिक चुप्चाप बैठेंगा आसा सोच रहा था तु आए अववेटी मेरे घर चलो मार दूगा डीशीपी से मार दूगा थेक्ट मार दूगा अशेम मैं थेक्ट थेक्ट आँ और जा यहांसे नल जा चल निकाल हुआ! gw methodology आफ पूर्वी केस में गूपी को फॉलो करने पर मुझे असली मुझरिम मिल गए वो मुझे पर फायर करने लगे तो मुझे इंकाउंटर करना पड़ा ओके सर पूर्वी अत्या केस में पुलिस के सबूतों के मताबिक गोपी बेगुनाह है ऐसा कोड का मानना है रिमार्ण में रहते हुए जेल से भागने की वज़े से गोपी को आठ दिन की सारनन जेल की सज झाल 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 झाल